नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, हमने काफ़ी सारे Zero Balance Bank Account के बारे में बात की है, जो कि है ICICI mine savings account, FI money account है और भी काफ़ी सारे अकाउंट है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kotak 811 zero balance bank account के बारे में। इस अकाउंट को अपने फ़ोन से घर बैठे कैसे आप खोल सकते हैं, वीडियो केवाईसी कैसे कर पाएंगे और आपको इंस्टेंटली वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलेगा। कोई भी एनुअल चार्जेस नहीं है, कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं है, कंप्लीटली फ्री क्रेडिट कार्ड है। इस बैंक अकाउंट की खास बात यह है, वर्चुअल डेबिट कार्ड के साथ ऑलमोस्ट सभी काम आप कर सकते हैं, जैसे कि यूपीआई रजिस्ट्रेशन, फंड ट्रांसफर और कहीं पे भी कुछ भी ट्रांजैक्शन करना है ऑनलाइन बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। आपको फिजिकल डेबिट कार्ड की ज़रूरत नहीं है और फिजिकल डेबिट कार्ड अगर आप नहीं लेंगे तो उसका जो फी है एनुअली आपको देना भी नहीं पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं इस बैंक अकाउंट को अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे हम ओपन कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक मिल जाएगा, लिंक पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं online zero balance savings account kotak 811 zero balance account. यहाँ पे पाँच मिनट के अंदर इस बैंक अकाउंट को आप खोल सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं your full name, mobile number, email ID, यहाँ पे तीनों डिटेल्स डाल देंगे। यहाँ पे दोनों टिक मार्क लगाएंगे नीचे की तरफ और ओपन नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। ओपन नाउ के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल देंगे और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं get ready to complete your KYC, India first contact video KYC savings account. यहाँ पे सिंपली प्रोसीड करेंगे, आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड की जरूरत है। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे परमिशन मांगेगा आपका जो आधार कार्ड का, यहाँ पे येस करेंगे। येस करने के बाद आपका एंटर पैन नंबर और आधार नंबर नीचे डाल देंगे। डालने के बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दिखाई देगा, सिंपली कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के नेक्स्ट करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो नीचे की तरफ गेट वन वन लाइट के ऊपर क्लिक करेंगे। कोटक का 811 लाइट अकाउंट आप खोल सकते हैं अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने अगला जो इंटरफेस आएगा, this is your address as per your Aadhaar records. आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस है यहाँ पे दिखाई देगा, सिंपली कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आपका फोटो आ जाएगा, आधार कार्ड में जो भी फोटो है। यहाँ पे ऑक्यूपेशन आपका सिलेक्ट करेंगे, सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉयड, प्रोफेशनल जो भी है। इसके बाद एनुअल इनकम, आपका एनुअल इनकम कितना है, दो लाख, दो लाख से ज़्यादा है, पाँच लाख से दस लाख, दस से पच्चीस, जो भी आपका एनुअल इनकम है आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद मैरिटल स्टेटस, सिंगल और मैरिड, यहाँ पे जो भी आपका है सिलेक्ट करेंगे।
इसके बाद आपको फादर्स नेम, मदर नेम और आपका जेंडर डालना है। जेंडर और आपका date of birth automatic Aadhaar card से फेच होकर दिखाई देगा। सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने नॉमिनी ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं नॉमिनी ऐड करने के लिए तो यहाँ पे येस करेंगे और नॉमिनी का नाम डालेंगे, आपका क्या रिलेशनशिप है नॉमिनी के साथ डालेंगे, नॉमिनी का एड्रेस अगर सेम है तो सेम एड्रेस डाल देंगे। एज माई कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे टिक मार्क लगाएंगे तो ऑटोमेटिक एड्रेस यहाँ पे फेच हो जाएगा। अगर नॉमिनी नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे I will letter भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स डाल के कंटिन्यू कर देता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद योर प्रोफाइल, आपका प्रोफाइल का डिटेल्स आ जाएगा, यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स आ जाएगा, एक प्रीव्यू टाइप का दिखाई देगा। सिंपली कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन में सबको टिक मार्क लगा के आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद most important terms and condition यहाँ पे कंसेंट आप पूरा रीड करेंगे। रीड करने के बाद टिक मार्क लगा के एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद ऐड कम्युनिकेशन एड्रेस, यहाँ पे आपका जो करंट कम्युनिकेशन एड्रेस है आप डाल सकते हैं। लाइक आपका आधार कार्ड का एड्रेस कुछ और है और आप रहते हैं और कोई एड्रेस पर, तो यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस डाल सकते हैं जिस एड्रेस पर आपका चेकबुक या फिर आपका डेबिट कार्ड वगैरह आएगा, अगर आप चाहते हैं चेकबुक इशू करने के लिए। तो यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस डालने के बाद टिक मार्क लगा के कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे आपका ओरिजिनल पैन कार्ड रहना चाहिए। क्लिक फोटो के ऊपर क्लिक करके आपका पैन कार्ड का एक फोटो यहाँ पे कैप्चर करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपका एक फोटो खींचना है, जो लाइट एरिया रहना चाहिए, कोई डार्क स्पॉट नहीं रहना चाहिए। आपका फोटो खींचने के बाद सिंपली यहाँ पे अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद आपके सामने वीडियो केवाईसी का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे परमिशन देंगे, कैमरे का परमिशन और लोकेशन परमिशन। यहाँ पे kotak Mahindra Bank का जो एजेंट है उनके साथ वीडियो केवाईसी में कनेक्ट हो जाएगा और वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। वीडियो केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा जहां पे आप देख सकते हैं आपका बैंक अकाउंट क्रिएट हो चुका है, अकाउंट नंबर आ जाएगा, यहाँ पे सीआरएन नंबर आ जाएगा, आईएफएससी कोड आ जाएगा और नीचे की तरफ आपका प्रीपेड यानी कि आपका डेबिट कार्ड भी जो वर्चुअल कार्ड है देख पाएंगे। यहाँ पे डेबिट कार्ड का क्या पिन है, सीवीवी है, एक्सपायरी डेट है, कार्ड नंबर सब कुछ देख पाएंगे। इसको एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अकाउंट डिटेल स्क्रीनशॉट लेने के बाद गूगल प्ले स्टोर पर जाके सर्च करेंगे kotak Mahindra bank, kotak 811 का एक एप्लीकेशन मिल जाएगा। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे और आपका जो सीआरएन नंबर है सीआरएन नंबर डालेंगे और एक एम पिन जनरेट कर लेंगे। एम पिन डालेंगे, एम पिन डालने के बाद लॉगिन हो जाए। और Kotak Mahindra mobile banking application open करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा, जहां पे पूरे के पूरे सर्विस देख पाएंगे। Debit card, credit card, online payment करना हो, फंड ट्रांसफर करना हो, सब कुछ कर सकते हैं। दोस्तों आपको दिखा दिया किस तरीके से आप घर बैठे अपने मोबाइल से kotak 811 zero balance bank account open कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं इस वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर कुछ भी पूछना चाहते हैं, मैंने मिस कर दिया तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर पूछ सकते हैं, मैं हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई करूंगा। अगर इस चैनल पर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।